गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और यहाँ पे देखिए खाना वगैरह सब कुछ बन गया था और मलाई रखी थी तो फिर मैंने गरम करने के लिए रख ली, क्योंकि शाम को फिर काफ़ी लेट हो जाता है इसीलिए। तो यहाँ रख ली है मैंने, खाना पीना हो गया था, गैस क्लीन करना बाकी था, तो मैंने यहाँ पर मलाई का भी काम निपटा दिया और गर्म होने के लिए रख दिए। साथ में बर्तन भी क्लीन करती जा रही हूँ ताकि मेरे दोनों काम साथ में हो जाएं, इसीलिए। अभी आप तो इतनी गर्मी पड़ रही है कि kitchen का काम करना थोड़ा बहुत मुश्किल हो जाता है। दो तीन दिन से सोच रही थी मलाई गर्म करनी है करनी है, पर आखिर आज निकाल ही ली मैंने और रख दी गर्म करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए बर्तन वगैरह सारे मेरे क्लीन हो गए हैं। अभी काउंटर टॉप क्लीन करना है, तो ये देखिए घी का भी काम हो गया है, तो घी छान लूँगी। और ये जो बचेगा खुरचन जो भी बचेगी उसको मैं पहले ले लूँगी छन्नी में, बाकी घी निकल जाएगा। और इसको मैं बाद में इसमें से भी फिर घी निकाल लूँगी और तो इसको मैं छोड़ दूँगी, अभी नहीं करूँगी क्योंकि फिर बहुत दोपहर दोपहर में हो जैसे दोपहर होने आई है तो गर्मी भी ज़्यादा लगने लग जाती है। काम जल्दी हो गया था तो फिर मैंने मलाई का काम कर लिया, वरना तो लेट हो जाता है तो फिर नहीं कर पाती हूँ। तो मलाई वगैरह सारी मैंने छान ली थी, निकाल ली थी और काउंटर टॉप वगैरह सब कुछ अच्छे से क्लीन कर लिया है। देख सकते हैं आप एकदम से क्लीन है। और यहाँ पर अभी मैं सुबह में मान्या ने दूध नहीं पिया था तो मैं उसके लिए बना रही हूँ रोज़ शरबत। बाद में उसको क्लास में भी जाना है, अभी तो दोपहर का टाइम हुआ है तो अभी दे दूँगी, फिर थोड़ी देर बाद वो जाएंगे, घंटा दो घंटे बाद फिर जाएंगे क्लास में। तो यहाँ पर ये देखिए ठंडा दूध निकाला है फ्रिज का मैंने, और उसमें मैं डाल रही हूँ ये रोज़ सिरप है वो डाल रही हूँ। तो दो से तीन चम्मच मैंने डाला है, चीनी नहीं डाल रही हूँ, इसी से हो जाएगा, इसी से फ्लेवर भी आ जाएगा और मीठा भी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मिक्स हो गया, ठंडा दूध ले लिया है। और रोज़ की इसमें प्लेट पत्तियाँ जो होती है वो भी आती हैं, बहुत अच्छा टेस्ट लगता है इसका। और यहाँ पर उसने बोला कि मुझे इसमें वो भी चाहिए, सब्जा के बीज भी चाहिए। वैसे तो मैं भिगो के डालती हूँ तो जल्दी हो जाता है, और इसमें भी वैसे दूध में गल जाएगा, वो थोड़ी ही देर में फूल जाता है और पानी में जल्दी से हो जाता है। पर उसने पहले ये अभी बोला मुझे कि मुझे इसमें ये भी चाहिए, तो फिर मैंने ये डाल दिया है देखिए इसमें। और गर्मियों के दिनों में सब्जा के भी बहुत अच्छे रहते हैं, ठंडक बॉडी में ठंडक करते हैं। तो इसे तो रेगुलर हम लोग यूज़ करते ही, रोज़ शरबत पानी में भी बनाते हैं तो भी हम इसका यूज़ करते हैं, नींबू पानी में और इसमें। तो देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है और ये रोज़ ड्रिंक्स हो गया है रेडी। बस दो दो से तीन मिनट में फूल जाएंगे अच्छे से।
देखिए मिक्स कर रही हूँ अच्छे से और ये मिक्स करते करते ही फूल जाएँगे अच्छे से। तो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहते हैं और दूध भी ठंडा दूध है फ्रिज का तो बहुत अच्छा है। गर्मी काफ़ी पड़ रही है। और उसके बाद फिर मैंने कुछ भी नहीं किया थोड़ा मोबाइल चलाया था, लेट गई थी। गर्मी इतनी है, कुछ करने का मन भी नहीं करता है। अब यहाँ पर शाम का टाइम है और खाने की तैयारी भी कर रही हूँ मैं, भव्य लेके आए तो कुछ फ्रूट्स तो उनको भी मैंने बीटरूट और चीकू वगैरह और एक नया फ्रूट भी लेके आए तो बस सबको धो के रखा है और यहाँ पे जो मैंने खुरचन रहने दी थी तो उसमें मैं पानी डाल रही हूँ, दो तीन, दो से ढाई गिलास पानी मैंने जितना डाला है और अच्छे से इसमें बॉईल आने देंगे, अच्छे से बॉईल आ जाएगा थोड़ा, ढाई गिलास पानी है तो वो दो गिलास रह जाएगा जितना इसको अच्छे से बॉईल करेंगे, फिर इसको पानी को रखूँगी मैं फ्रिज़ में। तो इसके अंदर जितना भी घी होगा वो सब ऊपर जम जाएगा, ठंड, जम के ठंड ठंडक की वजह से। तो फिर उसको छान के दूसरे दिन नेक्स्ट डे मैं ले लूँगी उसको छान के ऊपर से घी घी निकल जाएगा, पानी अलग हो जाएगा। तो इससे का काफ़ी घी वेस्ट हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से उबाल लेना है, बहुत अच्छे से उबालना है। तो इसमें भी घी हमारा काफ़ी चला जाता है। मतलब दो से तीन चम्मच जितना बड़ी चम्मच खाने की जो होती है, लगभग तीन, दो से तीन चम्मच जितना घी हमारा इसमें अगर हम इसको डायरेक्ट फेंक देते हैं तो चला जाता है। तो बस ये उबल रहा है यहाँ पर और ये कुछ जामुन बोलते हैं यहाँ पर। अभी ये देखिए आप, जामुन बोलते हैं, पर कुछ भी टेस्ट नहीं था, एकदम फीका फीका था। तो मैंने सोचा काटती हूँ, सीड भी है कि नहीं पता नहीं था, तो सीड था इसके अंदर। फ़र्स्ट टाइम ही लेके आया था, भव्य लेके आया था, मैंने काफ़ी बार देखे हैं मार्केट में, पर मैं नहीं लेकर आई थी कि पता नहीं कैसा टेस्ट होगा करके, लेकिन टेस्ट तो बिल्कुल फीका फीका ही था, कोई भी टेस्ट नहीं था इसमें। तो बस यहाँ पे काट के दे दूँगी बच्चों की, ये सीड निकल गया है, इसको रख दूँगी साइड में। और चिक्कू है वो काट के दे दूँगी। खाना बनने में भी थोड़ा सा टाइम है, लाइट ही खाना है, भूख नहीं है ज़्यादा, इसीलिए नाश्ता कर लिया था। तो vermicelli pulao बना दूँगी मैं अभी शाम को खाने में। रोटी वैसे भी मैं तो खाती नहीं हूँ शाम को, और बच्चे भी पसंद नहीं करते हैं, तो फिर कभी कभार खा लेते हैं बच्चे तो, पर मैं नहीं खाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये बॉईल हो गया था अच्छे से, तो मैं इसको छान लूँगी और अब जो ऊपर निकलेगा उसको फेंक देंगे। तो इसमें भी देखिएगा मैं आपको दिखाऊँगी कितना घी निकलता है। तो बस ये सारा मैंने छान लिया है, लगभग सारा दबा के ये निकाल लूँगी और फिर इसको रखेंगे फ्रिज में। और फ्रेंड्स अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें।
सब्सक्राइब का कोई भी चार्ज नहीं है तो बिल्कुल फ्री है ये, कोई चार्ज वगैरह नहीं होता है और कोई दिक्कत नहीं होती है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें और फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर भी करें वीडियो को, सपोर्ट करें। सब्सक्राइब करके ही देखें और नोटिफिकेशन को कर दें ऑल पे तो आपको जो भी वीडियो के नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए छान लिया है, उसके बाद मैं यहाँ पर ठंडा होने के लिए इसको छोड़ दिया है, काउंटर टॉप पे ही यहीं पे छोड़ दिया है। थोड़ा पानी ठंडा हो जाएगा फिर इसको फ्रिज में रखूँगी। और आप देख सकते हैं कि तो ऊपर वाइट वाइट जमने लगा है घी। तो बस यहाँ पर मैं कर रही हूँ तैयारी vermicelli pulao की। आ, मिक्स मतलब जो मेरे पास है उसी से बना रही हूँ, मटर वगैरह तो थे नहीं, तो मूँगफली के दाने मैंने ले लिए, सिंगदाने और टमाटर कट कर रही हूँ, प्याज, हरी मिर्ची, ये सब मसाला कर दूँगी रेडी, जैसे कि हम खिचड़ी बनाते हैं उसी तरीके से। पर मटर नहीं थे तो मैंने मूँगफली के दाने का ही यूज़ कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई चढ़ा दी है, ऑयल गर्म होने के लिए रखा है, पास में दूध है वो ठंडा हो रहा है तो फिर मैं रख दूँगी फ्रिज़ में। शाम को ही आते हैं दूध वाले भैया, तो सुबह में वो दूध यूज़ हो जाता है जब हमारी मर्ज़ी हो टाइम से। फिर सुबह में आओ तो फिर लेट हो जाता है, इसीलिए दूध किस टाइम आ रहे हैं लेके भैया, तो फिर इसीलिए मैं शाम को ही लेके रख लेती हूँ, तो मलाई भी अच्छी सी निकल जाती है। यहाँ पे ऑयल गर्म हो गया था तो मैंने डाल दी है थोड़ी सी राई और अभी डालूँगी मूँगफली के दाने, इनको अच्छे से कर लेना है रोस्ट, एकदम क्रंची से हो जाएँ ऐसा रोस्ट करना है। और vermicelli का निकाल दिया है डिब्बा। तो शाम को दूध फ्रिज में रख देते तो मलाई सुबह में बहुत अच्छी निकल जाती है। यहाँ पे देखिए हरी मिर्ची डाली है, कड़ी पत्ता रख लिया है मैंने, वो प्याज के साथ ही मैंने डाल दिया है प्याज और हरी मिर्ची, और बहुत अच्छे से इनको भून लेंगे। और ये झटपट बनने वाला पुलाव है, instant pulao बोल सकते हैं आप, इंस्टेंट खिचड़ी बोल सकते हैं vermicelli की, और हेल्दी भी रहती है, सूजी से बने रहते हैं ये, तो हेल्थ के लिए भी अच्छे हैं और बच्चों को पसंद भी आ जाते हैं। हम बड़े बच्चे सबको सब खा सकते हैं। तो नूडल्स खाने से तो ज़्यादा बेटर मुझे ये लगता है। मैं मुझे नूडल्स नहीं अच्छे लगते, मैं नहीं खाती हूँ, बच्चे खा लेते हैं, पर मैं ये खाती हूँ, अच्छे लगते हैं मुझे ये vermicelli, क्योंकि सूजी के बने रहते तो हेल्दी है इसीलिए। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है थोड़ी सी हींग इसमें टेस्ट को बढ़ाने के लिए, और जीरा भूल गई थी जल्दबाजी, मैंने सिर्फ राई डाल के मूँगफली के दाने थे, तो फिर मैंने मसाले को साइड में कर दिया और बीच में ऑयल हो गया तो मैंने उसमें डाल दिया है जीरा और सौंफ।
तो अच्छे से इनको होने देंगे। यहाँ पे एक चम्मच नमक डाला है मैंने, टेस्ट के हिसाब से जितनी क्वांटिटी उस हिसाब से मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर को सॉफ्ट होने देंगे। टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे उसके बाद मैं डालूँगी इसमें वर्मीसेली। तो ये मार्केट में भुनी हुई भी मिलती है, पर मैं बिना भुनी हुई ऐसी वाइट ही लेके आती हूँ, क्योंकि भुनी हुई होती है तो फिर मैं ऐसी वाइट सादी रहती है तो मैं उसको फालूदा में भी यूज़ कर सकती हूँ और और भी किसी चीज़ में जो मैं यूज़ करती हूँ तो मुझे प्लेन ही चाहिए होती है, भुनी हुई मैं नहीं लाती हूँ। आप चाहे तो भुनी हुई भी ला सकते हैं, तो उसे डायरेक्ट यूज़ करना होता है, लेकिन ये फिर किसी में भी यूज़ कर सकते हैं हम, फीका मीठा तीखा कैसा भी बना उसमें यूज़ कर सकते हैं। तो बस थोड़ा सा मैंने डाल के भून लिया है वर्मीसेली को जितनी मुझे चाहिए थी, और अब मैं डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा करके पानी, चलाती जा रही हूँ। और पानी पानी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है इसमें, बहुत कम पानी में हो जाती है। जैसे नूडल्स हम बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से कम पानी में हो जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही अच्छी बनती है। ट्राई कीजिएगा आप लोग भी। तो देखिए बस थोड़ी ही देर में ये होने को है। और यहाँ पे थोड़ा सा दबा के देख लूँगी हुई है कि नहीं, बस लगभग होने में ही है, ज़्यादा टाइम नहीं है, बस एक मिनट और और हो जाएगी रेडी। तो यहाँ पे मैं जब ये रेडी होने को होती है तभी मैं डाल रही हूँ यहाँ पर एक चम्मच घी, तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और इसमें हम जैसे कि मटर के दाने हैं और कॉर्न हैं, ये सब भी डाल दें तो बहुत और टेस्ट बढ़ जाता है। पर फ़िलहाल मेरे पास तो कुछ नहीं था, जो था मैंने उसी में बना दिया है और ये रेडी हो गया है। अभी आपको लग रहा होगा हाँ कि ये गीला गीला है, लेकिन ये जैसे जैसे ठंडा होता है ना वैसे वैसे एकदम बिखरा बिखरा हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं हरा धनिया, बस थोड़ा सा बचा था तो लास्ट का तो थोड़ा मुरझा भी गया था, पर मैंने डाल लिया है, टेस्ट तो आ ही जाएगा। तो देखिए इस तरीके का गीला है, लेकिन जैसे ही हम हल्का सा ठंडा होगा ना तो एकदम खिला खिला हो जाता है। तो गैस मैंने ऑफ़ कर दिया, यहाँ पे निकाली थोड़ी सी आलू भुजिया। तो आलू भुजिया पर डाल के खाएंगे, बहुत टेस्टी लगता है इसे। तो पहले दे दूँगी बच्चों को। तो वर्मीसेली ऐसी घर में पड़ी रहती है तो इससे मीठा तीखा हम किस तरीके की भी इंस्टेंट चीज़ें बना सकते हैं कि मीठा मीठा जैसे सेवइयाँ बनाते हैं हम तो वैसे इनकी भी बन जाती है मीठी सेवइयाँ। दूध में हम बना लेते हैं और बिना दूध के भी ये बनाई जाती है इस तरीके से मीठी, और ये तीखा पुलाव भी बन जाता है। तो बहुत सारा यूज़ हो जाता है इसका। और अब देखिए अब ये है नेक्स्ट डे। तो यहाँ पर मैंने भिगोए थे, नेक्स्ट डे मॉर्निंग का है ये। तो मैंने भिगो के रख दिए थे रात में ही मूंग, चना और सिंगदाने। तो बहुत अच्छा रहता है हेल्थ के लिए, अगर फिट रहना है तो हेल्थ के लिए नाश्ते में ये सबसे बेटर है। कोई तामझाम नहीं, कोई झंझट नहीं है, रात में भिगो के रखो, सुबह में इतना थोड़ा बहुत खा लो जितना आप खा सकते हो उतना। तो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, बी ट्वेल्व के लिए भी बहुत बेस्ट चीज़ है ये।
और ये देखिए मैंने घी निकाल दिया। बस ये घी निकालने के लिए मॉर्निंग के कुछ क्लिप मैंने आपके लिए शूट कर ली थी। तो देखिए घी ऊपर परत आ गई है। ये देखिए मैं चम्मच से हटा के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए घी की, देख सकते हैं नीचे पानी ठहर रह गया है और ऊपर ये पूरी परत घी की जम गई है। तो मैं इसको छन्नी में ले लूँगी छान के ताकि पानी निकल जाएगा और घी छन्नी में रह जाएगा। तो इस छन्नी से मैं, जो चाय छन्नी की छन्नी है, घी छानने वाली, उसी में से मैं निकाल लूँगी। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया है और थोड़ा सा पानी भी उस पर चला लिया था, ठंडा पानी तो उससे धुल भी गया है कि ब्राउन ब्राउन सा ना रहे। तो बस ये थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन उसमें छानते वक्त घिर गया था तो वही है तो वो तो निकाल लूँगी मैं। तो बस ये देखिए इतना घी वेस्ट हो जाता तो ये घी निकल गया, काम आ जाएगा। मैं इसमें आटा लगा दूँगी तो रोटियाँ और पराठे जो भी बनाएँगे वो सॉफ्ट बनेंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं यहीं पर मैं एंड। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। Thank you for watching. मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।